Hello guys, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों से कुछ DIY शेयर करूँगी और साथ में मेरे घर में काम चल रहा है तो उसमें भी थोड़ा सा मैं डिस्टर्ब हो जा रही हूँ, जिसलिए जिसके चलते वीडियो लेट हो जा रहा है। तो मैं चाहती हूँ जल्द से जल्द आप लोगों को वीडियो शेयर करूँ।
Demon. Got a taste, can't erase bitterness.
तो ये जो मैंने अभी पेंट करके बीट को रखा है, ये बीट मेरे टीवी यूनिट में लगने वाला है। तो मैंने अपने हाथों से इसे पेंट किया और ये दही के डिब्बे हैं और ये सब सॉस के जो बॉटल हैं, इन सबको किचन के सफाई में मुझे मिले। और ये मेरे बच्चे छोटे थे तब का ये बॉल है, तो मैं इन सबसे DIY करने वाली हूँ। तो देखिए मैं यहाँ एक लाइन खींच दी हूँ पेन से और इसको मैं उसी नाप में कट करके निकालूँगी और बहुत सुंदर सुंदर और बहुत कम खर्च में ये DIY बनने वाला है। तो देखिए मैंने इसको कट कर लिया, बहुत आसानी से ये कट हो जाता है। थोड़ा सा हल्का सा मैंने पहले छुरा को गर्म किया और उसके बाद इसमें स्टार्ट किया और कट कर लिया। बच्चों को ये नहीं करना चाहिए क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, अगर करने का मन भी हो तो अपने पेरेंट्स के निगरानी में ये काम करें। तो ये तो मेरा कट गया, अब मैं इसको हॉट ग्लू से इस पर स्टिच कर दूँगी दबा करके, तो ये आपस में जुड़ जाएंगे और जुड़ने के बाद मैं बहुत ही सुंदर इसको बनाऊँगी। तो इसका भी मैं पहले ये जो पेपर है ऊपर का सॉस के बॉटल का, तो इसको भी मैं निकाल दूँगी और इसको भी साफ़ सुथरा कर लूँगी। नीट एंड क्लीन करने के बाद मैं इसको बनाऊँगी। तो बहुत मतलब कम खर्च और कम मेहनत में बनने वाला है। मैं सोच रही थी भाई ऐसा DIY बना कर दूँ अपने दोस्तों को जो मेहनत भी कम लगे और कम खर्च भी लगे। और मेरे पास थोड़ा समय का दिक्कत है तो मैं समय भी अपना बचत कर रही हूँ। तो ये स्प्रे पेंट है, मैं पेंट के दुकान से लाई हूँ, मुझे ढाई सौ में मिला है। तो ये सिल्वर स्प्रे पेंट है, मैं इसी से सबको पेंट करूँगी और पेंट करने के बाद ये बहुत जल्दी सूख जाता है, मतलब टाइम नहीं लगता है, थोड़े ही समय में दस मिनट के अंदर ये सूख करके रेडी हो जाते हैं। तो मैं इसको स्प्रे पेंट से पेंट कर दूँगी तीनों बॉटल को और सूखने के लिए छोड़ दूँगी। तो जब तक ये सूखेंगे तब तक दूसरे आइटम पे ध्यान दिया जाएगा। तो ये मेरे पास जो बच्चों का बॉल है, अगर आपके बच्चे छोटे हैं और उनका बॉल हो तो उस बॉल से आप बना सकती हैं। मेरे बच्चे तो बड़े हो गए हैं तो सफाई आज कल मेरे घर में काम चल रहा है बताया ना, तो उसमें मुझे ये बॉल मिल गए। तो मैं इन्हीं बॉल से और ये वायर जो था मेरे पास इकट्ठा हो गया था बहुत सारा, तो मैं सोची मेरे पास लकड़ी नहीं थी डाली बनाने के लिए, तो मैं इसी को तीन चार गो एक साथ करके ऊपर से लपेट करके एक डंटी बना लूँगी और इसी से मैं अपने ये दूसरा DIY रेडी करूँगी। तो देखिए इस तरह से मैंने पतले पतले वायर को स्टिक के रूप में बना लिया और ये गरम छुरे से इस बॉल में थोड़ा सा मैंने होल कर दिया है। तो इसी तरह से सब बॉल में होल कर लूँगी और होल करने के बाद इसको रखूँगी मैं साइड में और इसको भी मैं रखूँगी साइड में। ये डाली भी बनाई हूँ। अगर आपको डाली मिल जाए किसी पौधे का तो तो सबसे बेटर रहता है। तो ये वाल पुट्टी है और वाल पुट्टी से काम करने से पहले मैंने थोड़ा सा हाथ में अपने नारियल तेल को लगाया, क्योंकि अभी ठंडी के मौसम में हाथ पहले से ही ड्राई हो जाते हैं, इसलिए मैंने लगा लिया। अब इसमें मैं थोड़ा सा फेविकॉल डाल रही हूँ और फेविकॉल डाल करके इसको आटे की तरह गूँथ लूँगी खूब अच्छे से। और जब इसका डो अच्छे से रेडी हो जाएगा तब मैं इसका प्रयोग करके आप लोगों को दिखाऊँगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालते जाना है और इसको गूँथ करके एकदम आटा के लोई की तरह बना लेना है। जैसे हम लोग रोटी के लिए आटे को गूँथते हैं वैसे गूँथ लेना है। और इसको लंबा मैं स्टिक के मतलब लंबाई इतना बड़ा कर ली हूँ। और इसे लोहे का जो स्टिक में बनाई थी, इसमें रख करके ऐसे ऐसे करके कंप्लीट कर दूँगी ताकि ये मोटा सा एक डाली मेरा बन कर रेडी हो जाए। अगर आपके पास कोई फ्लावर का या किसी पौधे का डाली मिल जाए तो सबसे बेटर है, उसी से आप बनाएँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मुझे मेहनत करना पड़ रहा है इसलिए कि मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं इस टाइप की डाली को खोज करके लाऊं, क्योंकि मेरे घर में अभी मिस्त्री, कारपेंटर सब लगे हुए हैं तो कारपेंटर का काम चल रहा है, इसलिए मैं घर छोड़ के जा भी नहीं सकती। और DIY शेयर करना है तो मुझे किसी भी हाल में ये बनाना ही था। तो मैं सोची कि मेरे पास जो है अभी अवेलेबल उसी से मैं बनाऊँ। तो इस तरह से देखिए मैंने लपेट दिया और लपेट करके बनाकर स्टिक तैयार किया। इसी तरह से मैं सब स्टिक को तैयार कर लूँगी। और ये मतलब हार्ड हो जाएगा, सूखने के बाद तो मज़बूत हो जाएगा। अब थोड़ा छोटा छोटा इसमें से मैं ये बॉल टाइप से बना करके रेडी करूँगी। बहुत सारा गोल गोल मैं इसको बनाऊँगी और बहुत सारा गोल गोल बना करके इसको जो मेरे पास बच्चों का बॉल होता है ना, उस पर मैं फेविकॉल से इसको चिपकाऊँगी। तो चलिए बॉल पे थोड़ा सा पहले फेविकॉल लगा लेते हैं और इसको अच्छे से मेल्ट कर देंगे मिला करके, मतलब पूरे को मिला देंगे, पूरे बॉल पे इसको लगा देंगे और लगा करके तब इसको वॉल पुट्टी से जो मैं बनाई हुई हूँ ये वाला गोल गोल बॉल, तो मैं इसको चिपका दूँगी। तो बहुत ही प्यारा है, समझिए एक तरह से शरीफा आप नहीं खा, मतलब फल जो होता है शरीफा, तो उस टाइप के ये दिखेगा। या इसको कलर कर दीजिएगा तो मतलब बहुत ही प्यारा लगने वाला है और बहुत ही कम बजट में बनने वाला है। तो मेरे दिमाग में आइडिया आया कि ये सब चीज़ों को मैं कब तक रखी रहूँगी, बच्चे तो बड़े हो गए हैं लेकिन उनका ये याद के तौर पे मैं रखी हूँ, तो इस तरह से इसको DIY करके रखूँगी तो बच्चों का याद भी मेरे साथ रहेगा और ये चीज़ें मतलब देखने में खूबसूरत भी हो जाएगा। तो देखिए ये आराम से ऐसे ऐसे चिपका देना है, कोई मुश्किल काम नहीं है। कितना अच्छे से चिपक गया। और देखिए होल था उसको मैंने अलग मतलब होल को नीचे रख करके उसको नहीं चिपकाना है, होल को ओपन रखना है ताकि बाद में जब इसको डंडा उसमें लगाने के लिए जगह होनी चाहिए ना। तो फिर देखिए दूसरे बॉल को भी मैं फेविकॉल से इस तरह से पूरे कवर करके और ये तीनों बॉल को बना चुकी हूँ। और इसमें का जो होल है उसको उतना मतलब गैप मैं छोड़ दी हूँ, तो तीनों सूख करके एकदम ड्राई हो चुके हैं। और सूखने के बाद मतलब हार्ड हो गए हैं ये, थोड़ा सा मतलब वेट भी हो गया है इनका। और ये मेरा लकड़ी मतलब डंडा भी सूख गया जिसमें मैं इसको खड़ा करूँगी और थोड़ा सा वायर मैं छोड़ दी हूँ। इस डंडे में पूरे वायर को कवर नहीं की हूँ वॉल पुट्टी से। और ये भी मेरा बॉटल भी सूख चुका है। बॉटल भी सूखने के बाद एकदम लग ही नहीं रहा है कि ये सॉस का बॉटल है, ये दही के डिब्बे भी अच्छे से सूख गए हैं। इनको भी मतलब नहीं ये लग रहे हैं कि ये दही के डिब्बे हैं। तो इन सब चीज़ों से हम लोग फ्लावर पॉट बनाएँगे आज और बना करके देखेंगे कैसा लग रहा है। तो ये मेरे पास पतला सा एक ब्रश है, इससे मैं थोड़ा सा सोच रही हूँ कि इस पर वार्निश लगा दूँ। काम के लिए वार्निश आया था तो वो भी लगाऊँगी और ये पहले मैं गोल्डन पेंट कर लेती हूँ। क्योंकि थोड़ा सा किनारी मतलब सुना सुना होता है ना तो सुना सुना मुझे अच्छा नहीं लगता है। तो मैं सोच रही हूँ नीचे और ऊपर थोड़ा सा इसमें गोल्डन पेंट लगा दूँ ताकि सिल्वर के साथ गोल्डन कंट्रास्ट में आएगा तो और भी प्यारा लुक लगेगा, बहुत ही सुंदर लगेगा। तो चलिए इसको ऐसे करके और एक पट्टी होता है ना पतला सा, उस टाइप से मैं ऊपर भी दे दूँगी और उसी टाइप से पट्टी मैं नीचे भी दे दूँगी और दे करके मैं छोड़ दूँगी ड्राई होने के लिए, ड्राई हो जाएँगे। तो मैं लकड़ी का जो बीट पेंट की थी तो उसमें वार्निश लगता है तो उसके लिए मैं वार्निश लाई हूँ। मैं तो ऑयल पेंट से ही पेंट करती हूँ, कभी भी मैं वार्निश की अभी तक मतलब यूज़ नहीं की हूँ, लेकिन अभी मेरे पास अवेलेबल है तो मैं सोची कि भाई थोड़ा सा वार्निश भी यूज़ कर ही लेंगे। तो पहले इसको गोल्डन पेंट कर लेते हैं और ये जब सूख जाएगा तो मैं इस पर वार्निश लगा करके पहला एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करूँगी कि वार्निश का लुक कैसे आता है। मैंने सुना था, लोगों को लगाते हुए यूट्यूब पर देखा था, लेकिन मैं कभी अप्लाई नहीं की थी तो मुझे लग रहा है पता नहीं मुझसे कुछ उसमें कमी नहीं रह जाए। फिर भी मैं आज ट्राई करूँगी क्योंकि बिना ट्राई किए किसी भी चीज़ की अंदाज़ा नहीं लगती है तो मैं आज ट्राई करूँगी। तो देखिए इस तरह से मेरा ये गोल्डन पेंट कंप्लीट हो गया। अब मैं इसको रखूँगी साइड में और इसी तरह से सब बॉटल मतलब एक और ये सॉस का बॉटल है उसको और ये दही के डिब्बे को भी मैं कंप्लीट कर लूँगी। तो ये बीच में जो जोड़ है, ये जोड़ मतलब ढक जाएगा, थोड़ा हाईलाइटेड हो जाएगा गोल्डन पेंट से और दिखेगा नहीं जोड़ तो अच्छा लगेगा। तो मैंने क्या किया, इसको बीच में भी हाईलाइट कर दिया गोल्डन पेंट से और किनारी को भी मैं इसी तरह से हाईलाइट कर दूँगी गोल्डन पेंट से। तो आप चाहें तो इस पर मिरर भी चिपका सकती हैं, लेकिन मैं बस ये गोल्डन पेंटिंग करके और इसी तरह से इसको छोड़ दी हूँ सूखने के लिए। और ये बल्ब भी मेरा ड्राई हो चुका है तो इस पर मैं एक सोच रही हूँ ब्लैक कलर पेंट कर लेती हूँ। तो ये मेरे पास एक्रिलिक पेंट बचा हुआ था पहले से तो आज मैं इसी से ब्लैक कलर का एक पेंट कर लेती हूँ और पेंट करके देखती हूँ कि कैसा लगता है। क्योंकि पहले मैं सोची थी वाइट ही रखूँगी, लेकिन सोची भाई तीनों के तीनों वाइट अच्छे नहीं लगेंगे, थोड़ा सा इसके कंट्रास्ट में ब्लैक ले लेती हूँ। और मेरे पास ये ब्लैक मौजूद था तो मैंने सोचा आज इसी से इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। आप चाहें तो कोई भी कलर इस पर करेंगी तो बहुत ही प्यारा लुक लगने वाला है।
और एक यूनिक आइटम होता है ना, सो यूनिक दिखेगा, पता ही नहीं चलेगा किसी को कि आपने अपने बच्चों के बॉल से और ये घर में बनाया है। तो इस तरह के DIY बहुत कम मार्केट में भी बहुत कम मिलते हैं। और ये मेरे पास एक बाउल था जिसमें मैं बाँस के पौधे को लगाई थी, तो अभी ठंडे में मैं मिट्टी में लगा दी हूँ। तो मैं इसको भी डेकोरेट करूँगी। तो इसको डेकोरेट करके इसमें मैं मनी प्लांट लगाने के लिए सोच रही हूँ। देखिए फ़िलहाल मैं आप लोगों से शेयर करूँगी तो देखिए क्या चीज़ इसमें लगा करके शेयर करती हूँ, जैसे बन पाएगा करूँगी, क्योंकि पूरा घर मेरा अस्त व्यस्त है और मार्केट से सामान भी मुझे ही लाना पड़ता है और वर्कर को मुझे ही देखना पड़ता है, क्योंकि मेरे हस्बैंड तो बाहर रहते हैं तो सारी ज़िम्मेदारी मुझे ही रहती है। घर, किचन और मार्केट सब कुछ संभालना पड़ गया है, इसलिए मैं थोड़ा सा मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर में हूँ। लेकिन फिर भी मुझे लगा कि भाई मेरा वीडियो अभी तक गया नहीं, बहुत लेट मैंने इस बार कर दिया। तो इस लेट लतीफ़ी के लिए मैं आप लोगों से तहे दिल से सॉरी बोलती हूँ, माफ़ करिएगा। लेकिन अब मैं कोशिश करूँगी कि जितना जल्दी हो सके, जितना से जितना जल्दी जल्दी हो सके मैं आप लोगों से वीडियो शेयर करूँ, क्योंकि मुझे भी आप लोगों से मिलना रहता है और आप लोगों को जब भी मैं वीडियो शेयर करती हूँ और आप लोग कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत ही सुकून, बहुत ही एनर्जी मिलता है। मेरा सारा मतलब जो अकेलापन होता है दूर हो जाता है आप लोगों के एक कमेंट से। तो देखिए एक बाउल ये है, माइक्रोवेव में मैं पहले यूज करती थी, तो ये बहुत पुराना हो गया, तो मैं इसको गमला के रूप में इस्तेमाल करूँगी। तो देखिए इसको भी मैं पेंट कर दे रही हूँ ताकि ये मेरा गमला ब्लैक दिखेगा। इसमें जो ये जो अभी मैं फ्लावर बना करके रखी हुई हूँ तो उसी में ये पॉट भी इस्तेमाल करूँगी। तो ये सारी अब मेरा रेडी हो चुका है और ये सूख चुका है। तो ये वार्निश है, एशियन का ही मैंने वार्निश भी लाया था उस लकड़ी को पेंट करने के लिए। तो इसी से थोड़ा सा इस पर वार्निश कर देती हूँ ताकि पॉलिश हो जाए। तो देखें कैसा इसका लुक क्रिएट हो रहा है, कितना शाइन कर रहा है और कैसा दिख रहा है। इन सब चीज़ों को मैं पहली बार अभी अपने लाइफ में इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि इतने दिन से तो मैंने कभी वार्निश का इस्तेमाल किया नहीं था। अब ये जब तक सूख रहे हैं तब तक मेरा ये बाउल सूख चुका है, तो मैं इस पर मिरर चिपका दे रही हूँ और मिरर चिपका करके डेकोरेट कर दे रही हूँ कि ये कैसा लग रहा है, थोड़ा देखने में सुंदर लगे। मेरे पास एक बड़ा जार है, मैंने सोची थी बड़ा जार की बनाऊंगी, लेकिन वो जार पता नहीं सामान इधर उधर रखने में कहीं रखा गया है। जब मिलेगा तो मैं उस पर दूसरा DIY शेयर करूँगी। वो भी बहुत कमाल का आइडिया है मेरे दिमाग में, जिस दिन मुझे मिलेगा मैं आप लोगों से वो भी आइडिया ज़रूर शेयर करूँगी। तो तब तक देखिए ये बहुत ही काम का ये होने वाला है, ये शीशा वाला जार। इसमें आप मनी प्लांट लगा करके कहीं डाइनिंग टेबल या कहीं भी रखिएगा तो बहुत प्यारा लुक आने वाला है। या बांस के पौधे को लगाइएगा तो घर में सुख शांति के लिए बांस के पौधे तो लगाए ही जाते हैं, तो उसके लिए भी ये परफेक्ट है, उसमें भी बहुत सुंदर लगने वाला है। या कोई ग्रीन फ्लावर, कोई भी चीज़ इसमें रखिएगा, कोई भी फ्लावर रखिएगा तो प्यारा लगेगा। तो देखिए इस तरह से इसका लुक आ रहा है।
इसमें मैं कोशिश करूँगी कि छोटे ही पौधे लगाऊँ ताकि देखने में भी सुंदर लगे। तो फ़िलहाल मैं अपनी बेटी के लिए जो स्टडी टेबल बनाई थी, बनवाई थी अभी कारपेंटर से, तो वहीं पे मैं ये सब रख करके आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। लेकिन जब मेरा घर पूरा तरह से कंप्लीट हो जाएगा तो मैं होम टूर का वीडियो भी आप लोगों से शेयर करूँगी और इन सब चीज़ों को मैं कहाँ कहाँ डेकोरेट करूँगी, ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। तो तब तक के लिए देखिए कि ये मेरा ये कैसा लग रहा है और कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। इसमें मैंने बालू भर दिया है और रख करके ऊपर से थोड़ा सा पत्थर रख दिया है और ये देखिए बाउल कितना प्यारा लग रहा है। तो इस तरह से आज का DIY मेरा कंप्लीट हो गया और आप लोग कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा।
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't
और ये भी मैं आप लोगों से कहूँगी कि भाई जब भी मेरी वीडियो लेट होती है तो कुछ ना कुछ कारण रहता है, इसके लिए बहुत बहुत मैं सॉरी बोल रही हूँ। और मेरा वीडियो थोड़ा सा भी आप लोगों को पसंद आए तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है।
erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game.
मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए अब मैं आप लोगों से ये वीडियो दिखाते हुए थोड़ा सा ले मतलब खुशी फील कर रही हूँ कि आज मेरे दोस्तों से मेरी बात हो गई, मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुँच गई। तो अब मैं आप लोगों से विदा लूँगी। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। Okay, bye, take care.